मैं आज आपको बताऊंगा कि Physical Chemistry में 2020 यानी 2020 से 2024 तक कौन से चैप्टर का कितना weightage आया। केमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिनसे क्वेश्चन 100% आएगा, उनको चैप्टर आपको याद हो गए होंगे, तो केमिस्ट्री क्वेश्चन कंफर्म आता है। इसके बाद स्टोइकोमेट्री 1 यानी कि मोल, मोल कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन आता है। मैं आपको बता दूं JEE मेन में क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट नहीं आते, अगर आता है कैलकुलेशन आता है। क्योंकि नमस्कार प्यारे बच्चों, आज मैं फिर आया हूं आपके ही मतलब की बात लेके। मैं आज आपको बताऊंगा कि Physical Chemistry में 2020 यानी 2020 से 2024 तक कौन से चैप्टर का कितना weightage आया और उनमें हम कैसे कैसे सुधार कर सकते हैं, इन सब पे आज बात होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Physical Chemistry की बात करते हैं। मैं कई बार आपके सामने आया कि भाई ऐसे ऐसे पढ़िए करिए, मैंने हमेशा बोला कि Physical Chemistry में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिनसे क्वेश्चन 100% आएगा, उनको चैप्टर आपको याद हो गए होंगे, electrochemistry, liquid solution, chemical kinetics, इन चैप-, तीन चैप्टर से तो 100% क्वेश्चन आता है। आप weightage भी चेक कर लीजिए कि भाई अगर अपन बात करें सबसे ज्यादा अगर किसी का weightage है Physical Chemistry में तो आप देख सकते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आता है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन कंफर्म आता है। इसके बाद स्टोइकोमेट्री 1 यानी कि मोल, मोल कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन आता है। इसके बाद स्टोइकोमेट्री आप देखो, अ, सोल्यूशन कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी यानी लिक्विड सॉल्यूशन की बात आ गई। लिक्विड सॉल्यूशन का परसेंटेज आप देख सकते हो 3.41% है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का परसेंटेज 3.9% है, मोल का परसेंटेज 3.67% है। इसके बाद अगर बात करते हैं तो आता है एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर ध्यान रखिएगा, एटॉमिक स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि आप इसको मॉडर्न फिजिक्स में भी पढ़ते हो। तो अगर आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया से कर लिया तो आपका मॉडर्न फिजिक्स का भी एटॉमिक स्ट्रक्चर हो जाएगा और केमिस्ट्री का भी हो जाएगा, सब कुछ सेम है। जो डिफरेंस है वो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन का है, जो केमिस्ट्री में पढ़ते हैं फिजिक्स में नहीं पढ़ते हैं। तो आप श्रोडिंगर वेव इक्वेशन पढ़ सकते हैं अलग से, और मॉडर्न फिजिक्स में जितना भी आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा है सारा यहाँ यूज होगा। क्वांटम नंबर भी आप अलग से पढ़ सकते हैं। इसके बाद केमिकल काइनेटिक्स 3.21% है। इसके बाद सरफेस केमिस्ट्री 2.7% है, लेकिन don't worry surface chemistry syllabus में नहीं है, तो JEE मेन में सरफेस केमिस्ट्री है ही नहीं, इसलिए ये सर, अब कुछ लोग कहेंगे, कुछ बच्चे कमेंट करेंगे कि सर जब सरफेस केमिस्ट्री सिलेबस में नहीं है तो ये क्यों? तो बेटा परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए, क्योंकि पहले था इसलिए लिया गया है, तो ध्यान रखिएगा सरफेस केमिस्ट्री अब JEE मेन के सिलेबस से हटा दिया गया है, ये स्टार बने इसलिए स्टार बना। इसके बाद स्टोइकोमेट्री 2 यानी रेडॉक्स 2.6% रेडॉक्स, रेडॉक्स में जनरली क्वेश्चन क्या आता है, ऑक्सीडेशन नंबर, एन फैक्टर, बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं।
इसके बाद आयनिक इक्विलिब्रियम 2.53% है। Thermodynamics again important part, thermodynamics, thermodynamics में अगर आप बहुत बढ़िया से करते हो तो फिजिक्स और केमिस्ट्री में कॉमन है, एंट्रोपी और गिब्स एनर्जी छोड़कर बाकी जो थर्मोडायनेमिक्स आप हीट टू पढ़ते हो, हीट टू फिजिक्स में, वो पूरी फिजिक्स और केमिस्ट्री की थर्मोडायनेमिक्स सेम है, केवल अगर डिफरेंस है तो वर्क का साइन कन्वेंशन, उसमें थोड़ा सा अगर आप दिमाग में बैठा लें तो Physics Chemistry की थर्मोडायनेमिक्स लगभग लगभग कॉमन हो जाती है। इसके बाद केमिकल इक्विलिब्रियम 1.8% है, थर्मोकेमिस्ट्री 1.27, सॉलिड स्टेट 1.21, इसको भी अपने को नहीं करना क्योंकि सॉलिड स्टेट सिलेबस से हट चुका है JEE मेन के, गैसियस स्टेट भी हट चुका है, रेडियो एक्टिविटी भी हट चुका है, इधर सरफेस केमिस्ट्री भी हट चुका है, इसलिए चार चैप्टर की बात हम JEE मेन के लिए नहीं करेंगे। एडवांस में तो है, पढ़ना तो है, लेकिन अभी नहीं पढ़ना। जब आपका मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट बहुत बढ़िया हो जाए तो इन चार चार चैप्टर की बढ़िया से पढ़ाई कर लेना। अभी आप इन पे नजर मत दौड़ाइए। अभी हमारा फोकस JEE मेन 2025 पे है कि अपने को JEE मेन 2025 फोड़ के आना है। डिफिकल्टी, देखिए बात समझिए, difficulty levels of question JEE main. मैं आपको बता दूं JEE मेन में क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट नहीं आते, अगर आता है तो कैलकुलेशन आता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन अगर JEE मेंस में बात करें तो इंटीजर टाइप जो क्वेश्चन सेक्शन है आपका, इंटीजर टाइप वाला, उसमें Physical Chemistry क्वेश्चन आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सिंगल चॉइस में नहीं आते, लेकिन मोस्टली क्वेश्चन कहाँ आते हैं, इंटीजर टाइप में, और वहां आपको केवल और केवल फॉर्मूला याद रखना है, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करना है, कैलकुलेट करना है, आंसर आ जाएगा। क्या बात समझ में आई? विश्वास मानिए केवल फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी होती है। थोड़ा सा आपको दिमाग हो सकता है एक आध क्वेश्चन में लगाना पड़े, but most of the question केवल फॉर्मूला याद होना चाहिए, फॉर्मूले में रखना है और कैलकुलेशन आपका स्ट्रांग होना चाहिए, जिससे आपका आराम से क्वेश्चन हो जाता है। Physical Chemistry का कैलकुलेशन तो रहेगा ही। देखिए how to study them, simple, more practice. बहुत सारे बच्चा बोलता है कि सर क्वेश्चन करने में बहुत समय लगता है। समय लगता है, इसके दो तरीके हैं, या तो आप क्वेश्चन ही मत करिए, क्वेश्चन ही मत करिए, ज्यादा समय लगता है तो क्वेश्चन ही मत करिए, ठीक है, समय बचा लिया। अब बताओ समय का क्या करोगे? समय बचा लिया ना आपने, अब समय का क्या करोगे? तो इसलिए डोंट वरी, अगर समय लगता है लगने दीजिए, प्रैक्टिस करिए और ज्यादा प्रैक्टिस करिए, टाइम फ्रेम में प्रैक्टिस करिए, टाइम स्लॉट बनाइए कि एक घंटा में 30 क्वेश्चन करूंगा। ऐसे आप जब बार बार रिगरस प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी स्पीड अपने आप बन जाएगी। ऐसा नहीं होता है कि स्पीड नहीं है तो मैं बंद ही कर देता हूं, बंद कर दोगे बेटा तो जो हो रहा था वो भी नहीं होगा। आप ऐसे सोचिए कि प्रैक्टिस जीवन में हर मोड़ पे होती है। क्या विराट कोहली को क्रिकेट खेलना नहीं आता? बहुत बढ़िया क्रिकेटर है भाई विराट कोहली, सब जानते हैं, लेकिन क्या वो रोज प्रैक्टिस करता है? क्योंकि इस प्रैक्टिस जरूरी है। तो हर चीज में प्रैक्टिस की जरूरत होती है, इसलिए लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। शॉर्ट नोट्स में फॉर्मूला लिखिए, फॉर्मूला रोज रिवाइज करिए। फॉर्मूले के लिए आपको ध्यान रखना है, क्या करना है, आप white visiting card, blank visiting card आते हैं, उनमें आप हर चैप्टर के फॉर्मूले लेके पॉकेट में रख लो, जब भी समय मिले देख लो, जितनी बार देखोगे उतना ज्यादा याद होगा। अगर आप सोचो कि सुबह उठ के रट्टा लगाऊंगा, उसकी याद होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है, लेकिन आप बार-बार पढ़ते हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी याद होने की ज़्यादा है। इसलिए कोशिश करिए कि बार-बार चीज़ें देखिए, ठीक है। जब भी आप पढ़ें उसके फॉर्मूले पक्का रिवाइज करें, फॉर्मूले रिवाइज करें, क्वेश्चन पढ़ें, उसमें क्या लिखा है वो लिखें, क्या निकालना है वो लिखें, और देखें कौन सा फॉर्मूला फिट होगा जिससे हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत आसान है बेटा, करना पड़ेगा, लेकिन देखिए सोचने से नहीं होता, करने से होता है। क्या अगर आप सोच रहे हो कि हो जाएगा हो जाएगा तो तो नहीं होगा, प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी आपको। How to improve them, भाई वही स्पीड। अगर आप स्पीड स्पीड लगातार बढ़ानी है, स्पीड केवल और केवल बढ़ेगी प्रैक्टिस से। मोर प्रैक्टिस, लगातार क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए, पीवाईक्यू सॉल्व करिए ना, आपके जो कोचिंग में आपके मॉड्यूल दिए हों उनको करिए। जब भी कभी आप मॉड्यूल करें तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको टिक मार्क करें, और जब रिवीजन करें तो उन क्वेश्चन को, उन्हीं क्वेश्चन को रिवाइज कर लीजिए, बिकॉज सारा मॉड्यूल दोबारा करेंगे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इतना समय होता ही नहीं है। अभी ये रिवीजन का समय है। जैसे मैं बता दूं, मोशन में ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म हो गया, पांच अक्टूबर को ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म हो चुका है। पॉइंट टू बी नोटेड, पांच अक्टूबर को ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म हो चुका है। इस समय मोशन में ट्वेल्थ का रिवीजन चल रहा है, समझिए रिवीजन चल रहा है, टेस्ट चल रहा है, क्लास टेस्ट चल रहा है, बहुत सारी प्रक्रिया चल रही है बच्चों को इम्प्रूव कराने की। तो अगर आप जहां भी किस, किसी कोचिंग में हैं, अगर आपका सिलेबस खत्म हो गया हो तो रिवीजन पे फोकस करिए, ज़्यादा टेस्ट दीजिए। ज़्यादा टेस्ट का मतलब क्या, सीधे एक डायरेक्शन है, practice, more practice more mark, simple सी गणित है। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगा। लगातार पढ़ते रहिए क्योंकि समय बहुत कम बचा है, और इस बचे हुए समय को जो प्रॉपर यूटिलाइज करेगा वही अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट होगा। बड़े बुजुर्ग कह गए हैं कि अंत भला सो सब भला। इसलिए इस पॉइंट को समझिए, आपने बिगिनिंग में कितना पढ़ा था, अब लास्ट में अगर आप ढीले हो गए तो फिर काम नहीं चलेगा। अपने आप को मोटिवेट करते रहिए कि मैं करूंगा, मेरे से होगा, मैं सेलेक्ट होके दिखाऊंगा। पॉजिटिव, पॉजिटिव थॉट लाइए।
जैसे आपके मन में निगेटिव थॉट है यार मेरी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, लग रहा है मेरा नहीं होगा, तो फिर नहीं होगा। इसलिए हमेशा अपने को मोटिवेट करते रहिए कि नहीं मैं मेहनत कर रहा हूं, मेहनत करूंगा, सेलेक्ट होके दिखाऊंगा। लगातार मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए, पक्का आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। विश्वास करिए, अगर आप लगातार पढ़ते रहे, पॉजिटिव रहे, तो आपकी जो मंजिल है वो आप पाके रहेंगे। Types of question in exam, theory, numerical, exceptional. देखिए वैसे मैं आपको बता दूं, Physical Chemistry में कोई एक्सेप्शनल नहीं होता। Physical Chemistry तो एक्सेप्शनल है ही नहीं, एक्सेप्शनल होते हैं इनऑर्गेनिक में। मैंने पहले बताया कि थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है। थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन जिन जिन चैप्टर से थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं उनकी एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़नी है। जैसे कौन कौन से चैप्टर आते हैं, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, अगर एनवायरमेंटल केमिस्ट्री देखोगे तो उससे क्वेश्चन आता है, ठीक है, बस बात समझ में आई। इसके बाद आपका आता है प्यूरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ध्यान रखिएगा प्यूरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एक चैप्टर है, उसको जरूर पढ़िएगा। वो लिक्विड सोल्यूशन से मिक्स करके क्वेश्चन दे देता है, ऐसा आपको लगेगा कि लिक्विड सोल्यूशन का क्वेश्चन है, बट वो आपने पढ़ा नहीं होगा, इसलिए उसमें आप एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़िए। न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन आते ही हैं, सिंगल चॉइस क्वेश्चन आते हैं, कम आते हैं, न्यूमेरिकल टाइप ज़्यादा आते हैं। क्या भी बात समझ में आ रही? तो आपको बात समझ में आ गई। देखिए अगर आपको सेलेक्ट होना है तो मेहनत तो आप ही करनी पड़ेगी। आपके जो मेंटोर्स हैं, आपके जो टीचर्स हैं, आपके जो फैकल्टी मेंबर्स हैं, वो आपको केवल गाइड कर सकते हैं। अगर आपको सेलेक्ट होना है तो मेहनत तो आपको खुद ही करनी पड़ेगी। जी जान लगा दीजिए, बचे हुए समय एक मिनट भी आपका बर्बाद नहीं होना चाहिए और एकदम फोड़ के आइए, ठीक है। Wish you all the best.